तो मैंने इस बेड का जो है वो थोड़ा सा चेंज किया है और क्या लगाया है इस पर, कैसे किया है वो आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। और काफ़ी अच्छा लग रहा है, कैसा लग रहा है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मैं अपने लिए भी यहाँ नाश्ता बना रही हूँ, तो अभी बना रही हूँ मैं अपने लिए चाय तुलसी वाली। और इधर दूध भी रख दिया है बॉईल होने के लिए, क्योंकि मैं सुबह का दूध सुबह में ही बॉईल कर देती हूँ, जिससे कि उस पर अच्छी सी मलाई आ जाए। और ये रखी है आलू की पिट्ठी, जिसके मैं आलू के पराठे बनाऊंगी। और इसी में से मतलब मांटू को भी दे देता और उनको भी दे देते, तो ये मेरे लिए बची हुई है। और दोपहर का खाना फिर दोपहर को बन जाएगा। तो मेरी चाय जो है वो बन चुकी है।
Hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? तो आज का व्लॉग जो मैंने स्टार्ट तो मॉर्निंग से ही कर दिया है और सारा घर का काम भी फिनिश हो गया है, नहा ली हूँ मैं और बस अभी मुझे दोपहर का खाना बनाना है। पूजा वूजा सब हो गई है। और आज सुबह में मैंने ब्रेकफास्ट में आलू के पराठे बनाए थे, तो उसे ही मांटू लेकर के चली गई, क्योंकि उसको पराठे बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत पसंद है और हेल्दी भी होते हैं। अगर बच्चे ऐसी चीज़ खाएँ तो उनके लिए अच्छा ही है, वरना तो आजकल के बच्चे कहाँ इन सब चीज़ों को पसंद करते हैं। मांटू में हमारे बस एक ही ये बात बहुत अच्छी है कि उसको मतलब वैसी चीज़ें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, पिज़्ज़ा वीज़ा वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है, कभी नहीं खाती। कभी कभार ऐसा हो गया कि हम बाहर को चले गए या फिर मन कर रहा है और हमने ही खिला दिया तो वो खा लेती है। और उसको सबसे ज़्यादा फेवरेट तो गोलगप्पे हैं, गोलगप्पे खाना उसको बहुत अच्छा लगता है। और अच्छी बात है ये भी, मतलब इन बेकार की चीज़ों में उसका ज़्यादा इंटरेस्ट है नहीं। और मेरा आज फेस बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली लग रहा है और मैंने अभी देख लो, अभी मैं नहाई हूँ जस्ट, और मतलब काम वाम फ्री होके फिर भी इतना ज़्यादा ऑयल आ चुका है। डॉक्टर भी हैप मानते हैं मेरा जब वो दवाई देते हैं। कल हेयर वॉश किया था मैंने और आज ही ऑयल आ चुका है, मतलब इतनी बुरी हालत है मेरी ऑयल की। और आ, मैंने अभी आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाई है बेड की, तो कैसा लग रहा है आपको? और इसको ना मैंने अभी दिखाती हूँ मैं, जी हाँ, इसको मैंने जो वो होती है ना, जो पन्नी होती है, उसी से इसको अटैच कर दिया मैंने। पहले से तो मुझे तो बेटर लग रहा है, और आप लोग बताइए कैसा लग रहा है। एक नया सा लुक आ गया है और ये हटेगी नहीं, वाटरप्रूफ पन्नी है ये, तो ये अच्छे से इस पर मतलब चिपक भी गई है। और मैंने इस पर ना कांटी लगा दी है ऊपर, ये निकलेगी भी नहीं और गद्दे के उसमें दिखेगी भी नहीं। पहले बहुत ज़्यादा गंदा लगता था यार, मुझे तो सच में बहुत गंदा लगता था ये, इसीलिए मैंने इसको चेंज कर दिया। और इधर से तो बहुत ख़राब हो रखा था, आप लोगों ने देखा भी होगा इधर से, एक मिनट अच्छे। और इधर से तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा था, आप लोगों ने देखा ही होगा, वीडियोज़ में देखते ही होंगे, इधर से तो बहुत गंदा लगता था। तो जितने भी दिन है अच्छे से चल जाएगा, क्यों मतलब ऐसे चीज़ को ख़राब समझ के फेंकना नहीं चाहिए, जब तक चल रहा है चल रहा है। और मैंने इसका मेक ओवर कर दिया है। <laughs>
तो क्लीनिंग करने के बाद भी कुछ ना कुछ इधर उधर फैलता ही रहता है और जब हम बेड पर बैठती तो एक आधे कुशन जो है ये भी इधर उधर हो ही जाती है। तो ये छोटे मोटे काम जो होते हैं हमें पूरा दिन लगे ही रहते हैं, ये कभी ख़त्म नहीं होते हैं। और अभी जो मैंने कपड़े धुले थे शाम के टाइम में वो सूख चुके हैं, तो मैं उनको भी सबको इस पे से उतार लूँगी। और इनको सभी कपड़ों को मुझे अभी तह लगानी है। और आज मैंने इसीलिए मशीन नहीं लगाई क्योंकि मैंने रात सारे कपड़े धुल दिए थे, नए भी पुराने भी जितने भी थे, बहुत सारे कपड़े हो रहे हैं। और इनको सिंगवाना जो है वो सबसे बड़ा टास्क है मेरे लिए। मुझे कपड़े धोते हुए बिल्कुल भी आलस नहीं आता, बस इनको तह लगाना और सिंगवाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगता है। इसीलिए मैं इस काम को सोचती हूँ कि ये जल्दी जल्दी से ख़त्म हो जाए, बस ख़त्म हो जाए। और क्योंकि जिस काम को हमें करने में आलस आता है ना, उसको यही रहता है मन में कि बस ये जल्दी से काम फिनिश हो जाए और हमारी टेंशन ख़त्म हो जाए। तो अभी मैं बना रही हूँ मट्ठे वाले चावल और इसके बहुत सारे नाम हैं। तो मैंने यहाँ पर आलू काट लिए हैं, टमाटर और प्याज। तो मैं हम तो यहाँ पर इसको मट्ठे के चावल या छाछ वाले चावल यही बोलते हैं और छाछ वाली पुलाव भी बोलते हैं इसको। तो जैसे भी है जो भी नाम है वही है, बस पता नहीं क्या क्या नाम से लोग बोलते हैं। तो मैंने अभी इसमें सरसों का तेल डाल दिया था, उसमें मैंने जीरा डाल दिया और जीरे को थोड़ा सा चटकने के बाद में मैंने इसमें डाल दिए एक प्याज काटी थी वो डाल दी है मैंने। और प्याज को अच्छे से पकने के बाद में मैं इसमें सारे सूखे मसाले ऐड कर दूंगी। सूखे मसालों में मैं इसमें डालूंगी हल्दी, सौंफ, धनिया पाउडर और मिर्च। नमक नहीं ऐड करना है इसमें क्योंकि नमक इसमें सबसे लास्ट में ऐड होगा, तो आप ध्यान रखना कि नमक इसमें ना डालें। मसालों को डालने के बाद में मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं और उनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हरी मिर्च डाली है मैंने इसमें दो, और इनको टमाटर को अच्छे से पका लेना है। टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, मसाला जो है वो अच्छे से भून गया है। तो मैं इसमें ऐड कर दूंगी आलू। और मैंने यहाँ पर एक ही आलू लिया था जिसको मैंने पतला पतला काट लिया था और उसको भी डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब मैंने इसमें डाल दिए हैं चावल जो कि मैंने धो के और भिगो के रखे हुए थे। उनको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी छाछ। और छाछ को मैंने इसमें यहाँ पर एक टिपन चावल लिए थे, छोटा सा टिपन जो लंच वाला होता है वही, तो उससे मतलब डेढ़ मैंने टिपन इसमें छाछ डाल दी है। और आप अपने अकॉर्डिंग मतलब इसमें खट्टापन जितना चाहिए आपको, आप उतनी छाछ ले सकते हैं। तो।
तो मैंने ना चावल को छोंक दिया है और इनको तब तक चलाना है जब तक इनमें ना एक उबाल नहीं आ जाता। और अगर जब तक हम इसको चलाएंगे नहीं तो वही कढ़ी वाली बात हो जाएगी, फट जाएंगे। तो इनको तभी तक मैं चलाती रहूँगी। और नमक मैंने इसमें ऐड नहीं किया है, उबाल आते ही मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी। और नमक ऐड करने के बाद में मैं इसको ढक्कन लगा करके एक सीटी लगा कर फिर इसको बंद कर दूँगी। जब तक नहीं खोलूँगी जब तक इसकी गैस जो है वो ख़त्म नहीं होगी। और बहुत टेस्टी लगते हैं, आप प्लीज़ एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। मांटू स्कूल से आ चुकी है, उसी के लिए रेडी कर रही हूँ मैं। अभी वो बैठी है, खेल रही है, तो मैंने सोचा तब तक मैं इनको बना देती हूँ। मैं उसके लिए ना खाना बना करके नहीं रखती हूँ, क्योंकि जब वो आती है चाहे मैं सब्जी बना करके रख लेती हूँ, पर जब मुझे कुछ ऐसा बनाना होता है तो जब वो आती है या तो मैं उससे दस पंद्रह मिनट पहले बना लेती हूँ, और या फिर जब वो आ जाती है जैसे जमे वमे बनाने हैं तो मैं तभी बना देती हूँ। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, गरम गरम खाना हो जाता है बच्चों का भी। तो चलिए इसमें मैं नमक ऐड कर देती हूँ। इसमें जो है वो उबाल आ चुका है, तो इसमें नमक ऐड करना है अभी।
तो इसमें उबाल आ चुका है और उबाल आने के बाद में इसको चला के और फिर जो है इसमें मैं नमक ऐड कर दूँगी। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल सकते हो, पर ध्यान रखिए जब तक इसमें उबाल ना आए तब तक आप इसको चलाते रहें, जैसे हम कढ़ी को चलाते हैं, वरना जो छाए है उसका फटने का डर रहता है। और अभी मैं किचन को साफ़ कर दूँगी। वैसे तो गंदी हुई नहीं है, पर फिर भी वो है कि मैं इसमें एक सूखा कपड़ा लगा दूँगी, क्योंकि इन दिनों में क्या होता है ना, थोड़ी अजीब सी स्मेल आने लगती है गीला कपड़ा लगाने से भी। तो मैं प्रीफर करती हूँ कि आप सूखा कपड़ा ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। तो जो भी बर्तन हुए हैं उनको भी मैं सबको क्लीन कर दूँगी, ज़्यादा बर्तन नहीं थे तो जो भी है मैं उनको साफ़ कर दूँगी। मांटू स्कूल से आ चुकी है तो वो तब तक नहा रही है, नहा कर के ही वो यहाँ स्कूल से आने के बाद में खाना खाती है और फिर वो थोड़ी सी देर रेस्ट करती है, फिर वो ट्यूशन चली जाती है। तो मांटू ने आने के बाद में तो वो ड्रेस उधर डाल दी। तो करते हैं ना बच्चे, बच्चों पर ऐसा वो नहीं होता है कि वहीं चीज़ें रखनी है। तो मांटू ने थोड़ा सा आकर के उसकी जो ड्रेस व्रेस थी मैं उनको सबको उठा लूँगी और जो चीज़ें जहाँ पर रखनी है उसकी बेल्ट, I card, उनको मैं वहाँ पर रख दूँगी, जिससे कि मुझे सुबह ढूंढने में कोई भी परेशानी ना हो। तो मैं इन चीज़ों का ध्यान रखती हूँ कि किस चीज़ को कहाँ पर रखना है, वरना मैं रख के खुद ही भूल जाती हूँ। तो यहाँ पर अभी मांटू नहाई है तो मैं बाथरूम में वाइपर लगा दूँगी। और एक बात और, हम बाथरूम में जो है वो नंगे पैर में इसलिए चले जाते हैं क्योंकि हमें सिर्फ बाथरूम को नहाने के लिए यूज़ करते हैं और बाकी कुछ भी मतलब वॉशरूम जो भी है हम बाहर ही जाते हैं। तो इसलिए मेरा बाथरूम जो है बिल्कुल क्लीन रहता है, क्योंकि घर में है ना, बिल्कुल अंदर है तो हम और चीज़ों में यूज़ नहीं करते हैं।
तो यहाँ पर जो है मेरे छाछ वाले पुलाव बन कर के तैयार हो गए हैं और अभी मैं मांटू को डाल करके दे दूँगी घी के साथ में। बहुत टेस्टी बनते हैं सच में, अगर आप एक बार ट्राई करोगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि हाँ सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इनमें जो खट्टापन होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैडम जी नहा करके रेडी होकर के बैठ चुकी हैं, तो मैं उनको डाल के दे दूँगी और अपना भी डालूँगी क्योंकि मैं भी इसी टाइम खाती हूँ जब वो आ जाती है, चाहे जो भी बने। और पीछे जो टीपन रखा है ब्लू कलर का, उसमें बादाम और काजू हैं जो कि मैं मांटू के लिए रखती ही हूँ। जब इसको कुछ फ्रिज में से चाहिए होता है तो ये टीपन उसको आगे मिल जाता है और जब उसका मन करता है तो वो खा लेती है। अच्छी चीज़ें होती हैं, बच्चों के लिए ऐसा कुछ रखना चाहिए।
जल्दी बेटा ट्यूशन, और नाइट ड्रेस पहन के ट्यूशन जा रहे हैं आज। आराम ले लेना इसमें। Bye bye
प्रस्तुत करता है
bye bye. Mantu tuition जा चुकी है और मैं ना जब तक वो ट्यूशन अंदर तक नहीं चली जाती है जब तक उसको ऊपर से ही देखती हूँ। डर लगता है ना आजकल जो भी हो रहा है उन्हीं के बा, बारे में सोच करके डर लगता ही है। और मैंने अभी बाल नहीं बहाए हैं और गर्मी लग रही है मुझे बहुत ज़्यादा। मैंने ना ये नए वाला सूट पहन तो लिया, पर इसके ना यहाँ पर जो गले के अंदर पता नहीं कैसा कपड़ा लगा हुआ है, मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है इसमें, और क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा एलर्जी हो जाती है ना उस इसीलिए। और वो कानों में मैं पहन के गई थी तो उनसे मेरे जो कान हैं वो दुखने लगे, वो मैंने निकाल दिए और अभी दूसरे नहीं पहने क्योंकि ये ही कान अभी दुख रहे हैं। और <clears throat> आपको कैसा लगा मेरा बेड, अब ठीक लग रहा है ना? प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लग रहा है। अब पहले से मुझे बहुत बेटर लग रहा है। और इस पे जो बची थी वो पन्नी मैंने इस वाली टेबल पर डाल दी है, काफ़ी अच्छी लग रही है। इस पर भी कॉम्बिनेशन अच्छा बैठा है ना, अच्छी लग रही है। तो चलिए अभी ना मैं थोड़ी सी देर रेस्ट करूंगी क्योंकि मैंने अभी खाना खाया है, तो थोड़ी सी देर रेस्ट करूं। और आप देख लीजिए मेरा दोपहर का खाना इसी टाइम होता है जब मांटू स्कूल से आ जाती है और वो खाती है, उसी के साथ में मैं खाती हूँ। और बस अभी थोड़ी सी देर रेस्ट करूँगी और मैं फिर आप लोगों से बातें करूँगी।
और अभी मैंने जो भी सामान इधर उधर का था मैंने सब उठा करके रख दिया है, वो मतलब जो भी सामान इधर उधर पड़ा हुआ था। और मुझे लोग ना बहुत सारे कमेंट करते हैं कि आप घर को इतनी जल्दी जल्दी चेंज करते रहते हो। अभी मैंने आपको हाउस टूर नहीं दिया है, जब चेंज हो गया है घर, थोड़ा सा चेंजेस हो गए हैं। देखिए मैं ना इतना भी वो नहीं है कि मैं इधर से उधर इधर से उधर सामान करती ही रहूँ, पर मेरी कुछ चीज़ों में ना मजबूरी हो जाती है, ठीक है। इस जब रूम में आप लोग वीडियो में देखते हो ना तो आप लोगों को इतना पता नहीं चलता। इस रूम में जब वो दोनों बेड एक जगह में पड़े हुए थे, इसमें इतना भी इतना मतलब घिचपिच हो रही थी, इतनी ज़्यादा घिचपिच थी कि निकलने बढ़ने की जगह भी बिल्कुल भी नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं। बहुत ज़्यादा मतलब हमको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी। तो थोड़ा सा स्पेस चाहिए होता है, क्योंकि इस रूम में से निकल के हम बाहर जाते हैं तो थोड़ा सा स्पेस चाहिए होता है, और इसीलिए। और फिर इस रूम में मतलब ऐसा नहीं होता है कि हम दो बेड को मिला करके हमेशा के लिए ऐसे ही डाल दें। तो थोड़ा सा चीज़ों को मैनेज करने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ता है, घर बदलना पड़ता है, इधर से उधर सामान करना पड़ता है, मेहनत लगती है इन सब चीज़ों में। मुझे भी अच्छा नहीं लगता रोज़ रोज़ का ये करना। पर हाँ, एक गलती मुझसे होती है जो कि मैं मानती हूँ और मुझे किसी ने बोला भी है, मंदिर की जगह चेंज नहीं करनी चाहिए। पर मेरी इतनी बड़ी मजबूरी है ना, मंदिर की इस घर में इतना बड़ा वो है कि मैं मंदिर रखने की इस पूरे घर में कोई जगह नहीं है। मैंने वहाँ पर भी रखा था, वो गेट के सामने हो गया था, वो भी गलत था। बेडरूम में नहीं, किचन में नहीं, हॉल में कोई जगह नहीं, क्योंकि वॉश बेसिन एरिया है और बस एक यही रूम बैठता है जिसमें मैं मंदिर को रख सकती हूँ। और इसमें भी पता है क्या दिक्कत है, इसी रूम में को निकल के हम वॉशरूम में जाते हैं बाहर, इस रूम में भी ये बहुत बड़ी दिक्कत है। फ़िलहाल जो है वो आप लोगों ने देखा ही है, मंदिर मैंने वहाँ पे रख दिया है। और देखती हूँ, मुझे बस मुझे भी बुरा लगता है यार सच में, मुझे इधर उधर से सामान करना, थोड़ा सा वो करना मुझे अच्छा नहीं लगता है। पर मैं क्या करूँ, मुझे खुद को भी समझ में नहीं आता कि मैं सामान को कहाँ सेट करूँ। और मेरा घर बिखरा हुआ नहीं है, मतलब कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया कि आपने पूरा घर बखेर दिया है, नहीं, बिखरा हुआ बिल्कुल भी नहीं है। आप लोगों को थोड़ा ऐसे ही लग रहा होगा, ठीक है, मतलब मैनेज हो गया है, कर रही हूँ धीरे धीरे, जैसे भी होता है कर लूँगी। बुरा तो मुझे भी लगता है यार, एक चीज़ तो मुझे भी, बस मैं मंदिर की जगह चेंज नहीं करूँगी। अब जहाँ मेरा मंदिर रखा हुआ है अब मंदिर वहीं रहेगा, मंदिर नहीं हटेगा। और शायद अब जो ये सामान जहाँ है वहीं रहेगा, क्योंकि इनकी बेस्ट जगह यही है, यही जगह बेड की है, जहाँ पर आप लोग देख रहे हो सामने ये बेड हो गया और इधर ये जगह है सोफ़े की, तो ये सोफ़ा भी यहीं रहेगा, नहीं हटेगा। अब कोई सामान इधर से उधर नहीं होगा, मैंने सोच लिया है। मंदिर भी नहीं हटेगा, मंदिर जहाँ है वहीं के वहीं रहेगा। देखते एक मिनट, कोई बैल बजा रहा है।
तो मैं भी थोड़ी सी देर के लिए बाहर खड़ी हूँ और इस टाइम मेरा मन करता है कि मैं थोड़ी सी देर बाहर खड़ी हो जाऊँ, बहुत अच्छा लगता है। पूरा दिन घर में अंदर अंदर बहुत मतलब मन वैसा हो जाता है।
सो फ्रेंड्स, अब मैं इस व्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ और I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी देखने में थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर तो इसको प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और अभी टाइम है आप लोगों को बाय बोलने का, और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना प्यार ऐसे ही मुझे देते रहिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।